सबका जीवन खुशियों से भर जाए दिवाली आने वाली है दिवाली का भी धेर सारा प्यार और सुब कामना है आप सब के लिए आज जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वह सूरी ग्रहन जो इस साल का लास्ट सूरी ग्रहन है और यह फेस्टिव सीजन के अंदर आया है त नहीं है कि आप वेस्ट वेंगंगॉल में माकाली की पूझा या दूसरे स्टेट्स में मालक्षमी और कुबेर जी की पूझा हो जो भी पूजा हम करते हैं इस पूजा को करना चाहिए कब स्टार्ट करना चाहिए यह सब लेकर हमारे मन में धेर सारे क्वेडीज है धेर सारे दुविधा है तो आएए जानते हैं यह सूर्य ग्रहन कब है सूर्य ग्रहन वैसे 25th October 2022 को है यह आप लोगों को और पता चल चुका है और सूर्य ग्रहन में धेर सारे पॉजडिविटी भी आती है धेर सारे नेगितिविटी भी आते हैं तो हमें हमेश्या पॉजडिविटी को बड़करार रखने के लिए करना चाहिए क्योंकि पूजा निषिद्ध है पर मंत्रा चैंटिंग को बहुत ही पावर्फुल माना गया है जितना जाधा हम चैंटिंग करेंगे किसी भी मंत्रा को इस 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 रिलेटेमें आप लोगों को यह तो चंद्र अब हो या शूरी ग्रहन हो अगर आप ग्रहन के समय आपका जो प्रिय मन्त्र है या चाहे आपका इश्टम मन्त्र हो या आपका कोई भी धर्म से हो आप किसी भी किसी भी धर्म से हो किसी भी मंत्रा को आप चैन्ट करते हो जो आपका बहुत प्रिय मंत्रा है जिस मंत्रा को आप चैन्ट करने से आपको अच्छा फील होता है आपको पॉजिटिव होता है उस मंत्रा को आप इस ग्रहन के समय चाहिए यह वाला 35 ऑक्टोबर को जो सूरिय ग् या आने वाले किसी भी शूर्य ग्रहन चंद्रग्रहन के दोड़ान आप अगर कोई भी मंत्रा chant करते हैं continuously chant करते हैं तब मंत्रा उता है सिद्ध हो जाता है इता हम मंत्रा उस समय आप continuously chant करने का मिल जाती है जो आपके विछोड को बहुत helpful होता है आपके लाइफ से प्रॉब्लम्स को दूर करने में बहुत helpful होता है तो इस आपका जो प्रिय मंत्रा है उस मंत्रा को जरूर चैन कीजिए चाहे आप किसी भी स्थान पर आप चाहे चैर पर बैठिये आप चाहे आसन लगा के बैठिये कहीं आप कैसे भी इसको चैन कर सकते हैं आपका उचारन ठीक होना चाहिए और वह लगातार चैन करना है और ये वाला मंत्रा जब सिद्ध हो जाएगा आप कंटिनियूसली कम से कम एक 108 बार चैन कीजिए अनलिमिटेड चैन कर पाए जो अबदी होती है ग्रहन का टोटल जो होता है उस समय पूरा समय अगर आप चैन कर सकते हैं इसमें आप में सात्विक्ता भी बढ़ती है आप में पॉजिटिविटी आती है आपके सराउंडिंग्स में आप जहां बैठ कर ये चै होती है तो आपके प्रियर किसी मंत्र को जरूर चैन कीजिए इस ग्रहन के दावरान और इसका जो बेनेफिट है वह आप पूरा साल पूरे जिन्देगी जब भी आप इस मंत्रा को किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप चैन करेंगे या आपका कोई विश जाएगा आप जिस प्रॉब्लम से निकलने के लिए इस मंत्रा को चैन करेंगे वह बहुत जल्दी आपसे दूर हो जाएगा तो आपको हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप जस्ट इस मंत्रा को चैन करेंगे और देखिएगा आपके सारे प्रॉब्लम कितने इ करके यग्य करके सिद्ध करने की कोई जरूरत नहीं है सिर्फ मन का विश्वास और डेडिकेशन के साथ आप चैंटिंग कीजिए और फिर देखिए गहन खतम होने के बाद भी आपके लाइफ में आने वाले दिनों में कभी आप जब भी उस मंत्रा को चैंट करेंगे आपको की जरूर मिलेगा और जब आपको पॉस्टिव इफट दिखेगा जरूर कमेंट करके बताइएगा तके मैं सही बोल रही हूं यह भी मुझे तसली हो साथ ही साथ बाकी लोगों को भी बाकी जो कमेंट देखते हैं बाकी जो विवेवर्स हैं न्यू सब्स्क्राइबर्स हों यह सर्फ मेरे सुनी-सुनाई बातें नहीं है कि ने चला रहर भी मैं अजिए को करती है तो उसी मंत्र का करती हूँ और आप खुद करके देखिए, आपको positivity अगर नहीं मिले तब मुझे आप कामेंट करके बताएगेगा कि आपने मुझे आपने कहा था हम लोगों को इस मंत्रा को चैंट करने के लिए और फिर इसका पॉजिटिव रेजल्ट मिलेगा पर मुझे नहीं मिला आप जरूर कमेंट करके बताईए पर मुझे पता है अगर आप कंटिनुवांसली ग्रहन के समय यह कोई भी मंत्रा चैंट पूरा कंटिनुवांसली करते हैं उसका फल आपको बाद में जरूर मिलेगा तो आएए जानते हैं सूर्य ग्रहन के बारे में 25 ऑक्टोबर 2022 शाम चार बच कर बावन मिनिट पर स्टार्ट होगा शुरू होगा ग्रहन लगना शुरू होगा और यह दिखाई देगा सबसे प और ग्रहन सर्वोच्य उसमें पहुंचेगा पांच बचकर एक मिनिट पर न्यू देली के हिसाब से हम बहुत बार हम ज्यादा तर न्यू देली के टाइम के हिसाब से ग्रहन अपने शहर में किस टाइम आएगा वह भी देख सकते हैं वह जान सकते हैं आप चाहे तो गूग सब्सक्राइब को ही शाम चार बचकर उनतिस मिनिट पर यह ग्रहन स्टार्ट होगा शीर शीर स्थान पर रहेगा ग्रहन पांच बचकर बिया लिस मिनिट मतलब 542 मिनिट पर और यह ग्रहन खतम होगा शे बचकर नौ मिनिट पर और आप लोगों को यह तो पता ही है फिर भी मैं बता दो ग्रहन स्टार्ट होने से बारा घंटे पहले और खतम होने के बारा घंटे तक सूतक रहता है आप उसे साब से आपने आपके पूजा पार्ट का जो भी रिचुल है कर सकते हैं पर चौबिस तारिक कल है कल आप आराम से पूजा कर सकते हैं क्योंकि ग्रहन तो 25 तारिक को शाम को लगने वाली है उससे पहले तो पूजा हो ही जाएगी और उसके बाद जो शाम को पूजा होने वाली है वह छे बचकर नौ मिनिट तक खतम हो ही जाएगा ग्रहन उसके बाद भी आप कर कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आज यहीं तक नेक्स्ट वीडियो में भाई दूज के बारे में बताने वाली हूं ताकि आप लोगों का कन्फूजन दूर हो और आप भाई दूज का तेवहार भी धे सारी खुशियों के साथ मना सकते अब यहीं तक नमस्ते